अफवाओं की माने तो सल्मान कान की फिल्म दबंग 3 पर काम शुरू हो चुका है बारत की शूटिंग खतम होते ही दबंग 3 की शूटिंग शुरू हो जाएगी इस फिल्म के लिए सल्मान फैंस के साथ सथ सोनाक्षी सिना के फैंस भी काफी खुश है आखिर चुलबुल पांडे और रज्जो की जोड़ी तो सुपरिट है लेकिन बता दे कि दबंग 3 में सुनाक्षी सिना का रोल काफी चोटा कर दिया गया दबंग या दबंग 2 की तरह यहां रज्जो पूरी फिल्म में नहीं दिखाई देगी वहीं दबंग 3 में रज्जो का किरदा सिर्फ कुछ ही मिंटो का है सलमान खान जो हैं सुनाक्षी बस कुछ ही सीन्स में दिखाई देंगे दरहसल फिल्म की स्क्रिट इस तरह तयार की गई है कि पूरा फोकस चुलबुल पांडे के किरदार पर है बलकि फिल्म निर्माता ने इस बाद चुलबुल पांडे के किरदार को ही अलग अंदाज में पेश करने की सोची है देखना दिल्चस्प हुआ कि दबंग 3 फैंस को कितना इंप्रेस कर पाती है क्योंकि सीक्वल फिल्मों से उम्मीद काफी बढ़ जाती है फिल्म का निर्देशन प्रभू देवा करेंगे जबकि प्रडक्शन की जिम्मेदारी सल्मान कान खुद या अरबास कान निभा सकते हैं रिपोर्ट्स की माने तो सल्मान कान की दबंग 3 की कहानी रियल गटना पर आदारित होने वाली है दबंग 3 में एक असली पुलिस वाले की कहानी को दिखाया जाएगा यह पुलिस ऑफिसर नॉइडा के हैं और कुछ समय पहले इनका एक बावबली पॉलिटीशन के साथ जवज़दस्त बिढंत का किस्सा वाइरल हुआ था वह हैं फिल्म नॉइडा के एक पुलिस करमे की कहानी है यही वज़़जा है कि मेकर्ज ने इसे कास बनाने के लिए सेट की रियल लोकेशन को सूट करने का फैसला किया है प्रभुदेवा ने कहा कि फिल्म की स्क्रिट पर काम पूरा हो चुका है सलमान भी स्क्रिप्ट सुन चुके है जल्दे फिल्म फ्लोर पर आ जाएगी दबंग त्री में कॉमेडी एमोशन एक्शन सब कुछ आपको देखने को मिलेगा तो दोस्तो दबंग त्री का कितना इंतजार है आपको आप हमें कमेंट करके बताएं सब्सक्राइब करें देखो देखो क्योंकि बॉलिवूर्ट से जुड़ी आपको एरकवरे मिलेगी